इस वीडियो में हम cover करने वाले हैं HCL के CARS सिस्टम को, combat air teaming system को, यहाँ पर कौन से जो नय element वो आ रहे हैं, और system के first light को लेकिए जो timeline है, उन सभी को cover करने वाले हैं, और जो नया configuration है, internal weapon B के लिए, वो भी सामने तो उसको हम cover करेंगे, तो यहाँ पर CARS में नय element की बात करोगे तो जो OMCA है, यानि कि optionally manned combat aircraft, वो नया element आपको दिखा है, इसका जो एक poster है, वो लगाया गया था, जहाँ पर HCL के कीरन पे, जो modification है, और technology का implementation है, वो किया जा रहा है, उसमें एक crucial technology है, पाइलिट से unmanned handover की technology, वो अचीफ की गई है, तो अभी जो कीरन है, वो एक technology demonstrator है, जो सबी technology को implement करेगा, जो यहाँ पर जाने वाली है, और बाद में जो आपको optionally manned aircraft होंगे, वो इसका part बन जाएंगे, यहाँ पर graphic में जो आपको MiG-21 है, वो दिख रहा है, और fogr दिख रहा है, दो और additional element की बात करोगे, जो कि CATS में add आपको दिख रहे हैं, वो CATS HLE-TP है, जो एक turbofan engine based HLE-UAV होगा, यह fly करेगा 60,000 feet पे, लबग 18 km altitude पे, तो यह तो जो नए element है, वो यहाँ पर कैल्स family में आपको दिख रहे हैं, अगर warrior की बात करोगे, CATS warrior की, तो इसके जो scale down model है, वो अल्रेडी fly कर चुका है, और जो एक full scale model होगा, वो fly करेगा 2024 के Q3 में, कुछ additional technology की बात करोगे, जो कि achieve कर लिया गया है warrior में, warrior में जाहते हो system होगे, वो electric होगे, सिर्फ जो propulsion है, वो jet based है, warrior के अंदर जो antenna होगा, वो concealed रहेंगे, जाहते हो communication antenna होगे, वो concealed रहेंगे, पूरा जो structure है, वो composite का है, और जो internal weapon bay है, वो भी यहाँ पर दिया गया है, इसको लेकि हम ब रहेंटे की रहेंगी, technology की बात करोगे, यहाँ पर जो all electric landing gear है, वो develop कर लिया गया है, wheels ब्रेक बन चुके है, जो flight control system actuators है, वो बना लिये गया है, और जो इसका structure है, उसको design किया गया है, minus 0.5G से लेके, plus 2.5G की बीच में operate होने में, यहाँ पर application की बात करोगे, तो जो air to ground attack है, soft target के against, वो यह करेगा, जैसे की communication centers हो गया, missile unit हो गया, bunkers हो गया, जो और जो parked aircraft हो गया, runaway हो गया, तो इस तरह के जो target है, उनको यह destroy करेगा, D.A.D. mission में, जो payload है, वो 500 kg से लेके 600 kg की बीच में रहेगा, weapon configuration की बात करोगे, तो जो 2 D.A.D.O का saw है, उसको carry कर पाएगा, जो next generation close combat missile है, दो के नंबर में वो carry कर सकेगा, जैसे कि आपको picture में दिख रहा है, तो यह पहला configuration है, अगर second configuration की बात करोगे, तो 6 के नंबर में, जो ALFA है, यानि कि Air Launch Swarm UAV, उसको यह 6 के नंबर में carry करेगा, इन UAV को develop किया है, HL ने, new space technology के साथ मिलके, particularly यह कामा काजी UAV के engine है, single spool pure turbojet engine है, इसको develop किया HL के ARDC ने, axial compressor का यह इस्तमाल करता है, जहाँ पर जो rated thrust है, वो 380 kgf का है, इसके लिए maximum flying altitude है, वो 9000 meter का ही है, जितनी required है, और जो max air speed है, वो 0.7 mark की है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो engine का drive weight है, वो 72 kg से नीचे का है, तो यह जो engine है, वो cast warrior में जा हैगा, इसके नोज पर, जिसकी जो range रहेगी, वो आप 200 km तक रहेगी, और यह जो radar है, वो आपको assist करने जा रहा है, एक close precision के साथ स्ट्राइक करने में, चाहो ground target हो, यह फिए air to air target हो, तो hopefully जो पहली flight है, वो 24 में आपको दिखेगी, actual system की, फिलाली स्लोडियो में इतना ही, जाहेंगा, जाहेंगा.